आज की इस वीडियो में आपको एनटीपीसी की तरफ से एक बम्पर वैकेंसी की अपडेट देने वाला हूं, जिसमें आठ सौ चौंसठ पोस्ट के लिए वैकेंसी अभी निकली है। फ्रेशर वालों के लिए वैकेंसी निकली है, परमानेंट जॉब्स आपको होने वाली है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। लाइक नहीं किया जरूर से लाइक कर दीजिए और इसी तरह की जो भी सारी जॉब्स और वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है। ओनली टेक्निकल फील्ड की डिप्लोमा, बीटेक और आईटीआई से रिलेटेड। तो आप लोग इसको अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रखिए। टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होकर रहिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका एनटीपीसी का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। NTPC national thermal power corporation की तरफ से वैकेंसी आउट की गई है। Powerful careers with India's power Maharatna आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये इसका हेडलाइंस है। और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी recruitment of engineer executive trainee 2022। इसमें आपको थ्रू गेट के आधार पर आपको इसमें जॉब मिलने वाली है। तो इसमें कौन कौन से ब्रांच है मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले पोस्ट दिखा देता हूँ। आठ सौ चौंसठ पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है और इसमें जो ब्रांच है ये सभी ब्रांच आपको मैंने थंबनेल में भी दिखाया, जिसमें कि जो भी एलाइड ब्रांच है सभी लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। Civil, electrical, mechanical, electronics, instrumentation और माइनिंग, ये सभी के एलाइड ब्रांच के लिए इसमें वैकेंसी निकाली गई है। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैं आपको पहले बता देता हूं ताकि जो लोग एलिजिबल नहीं होंगे उनका टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो अगर आप लोग बी बी टेक कैंडिडेट हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे और आपका जो ब्रांच है ये civil, mechanical, electrical, mining, electronics, instrumentation, ये सभी ब्रांच और इनसे एलाइड ब्रांच से अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे। सैलरी आपको चालीस से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार पर मंथ आपको मिलने वाली है। और क्वालिफिकेशन आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे, आपका full time regular bachelor degree होना चाहिए, मिनिमम 65% आपका मार्क होना चाहिए और इनकेस अगर आप S C, S T, P W D candidate हैं तो आपका 55% मार्क भी है तो भी चलेगा। और candidate must have appeared for GATE aptitude test in engineering, GATE 2022 में आपका अपियर होना जरूरी है। और ऑब्वियस बात है उसमें आप अच्छे मार्क स्कोर किए होंगे तो आप लोग इसमें एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। और अगर आपका जो मार्क है वो अच्छा होगा तो आपको इसमें जॉब भी मिल सकती है। एज लिमिट की बात करें तो आपका जो एज है वो 27 ईयर्स होना चाहिए, 27 ईयर्स से कम होने चाहिए। अपर एज लिमिट जो है वो 27 ईयर्स इसमें दिया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस जो है इसका candidate must have appeared for GATE 2022, candidate will be selected based on the GATE 2022 performance. तो गेट 2022 में जो भी आपका मार्क आया है उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाओगे तो वन ईयर के लिए आपको ट्रेनिंग पीरियड रहेगा। ट्रेनिंग पीरियड जब आपका खत्म हो जाएगा तब आपको इंजीनियर एग्जीक्यूटिव के पोस्ट पे आपको परमानेंट जॉब मिल जाएगी। कैसे इसको अप्लाई करना है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई ऑनलाइन का लिंक, अभी तो इसका जो अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है एक्टिवेट नहीं किया गया है, आप लोग को वेट करना होगा। इंपॉर्टेंट डेट जो है इसका अट्ठाईस दस से लेकर के आप लोग ग्यारह ग्यारह दो हज़ार बाईस के बीच में अप्लाई कर पाएंगे। तो इस डेट का वेट कीजिए, उसके बाद आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, इस वेबसाइट के थ्रू आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। अभी इसका शॉर्ट एडवर्टाइजमेंट नोटिस जारी किया गया है, जब इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन आ जाएगा तो मैं आपको जरूर से वीडियो के माध्यम से या टेलीग्राम के माध्यम से अपडेट दे दूंगा। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन प्रेस करके रखिए, जिनसे कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। और टेलीग्राम चैनल से जरूर से ज्वाइन होकर रहिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा।